वेल्कम बैट टू मैं यूटूब चैनल पेपर है कर आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कोश्चन नंबर टेन ठीक है जो कि आपका जोलोजी का पॉस्टन है पॉस्टन नंबर आपका है इससे पहले हमने एक से लेकर नौ तक जितने भी आपके लॉंग आंसर टाइप कोश्चन है उनको हमने एक एक करके डिसकस कर लिया आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कोश्चन नंबर आपका टेन ठीक है अगर आपने उनको नहीं देखा तो पहले आप उनको देख लीजी फिर आपको यह देख लेना ठीक है इससे पहले हमने नुक्लियो टाइड को पढ़ रखा ठीक है पहले इससे पहले वाले वीडियो में हमने कहीं नगई नुक्लियो टाइड को पर रखा जाए थार्ट को आपका चाहाए फिप्त वाला हो ठीक तो इसमें हम बात करेंगे कह रहा है कि नूकलियो टैड ठीक है नूकलियो टैड से आप क्या समझते हैं इनके प्रकार सरचना तथा क्या करना है संसलेशन का वर्डन करना सबसे पहले बताना है कि नूकलियो टैड होते क्या है फिर क्या करना है इनके प्रकार बताना है कि नू सिंथे से सुता तो ये आप से पोच रहा है अगर हम बात करें किक तो पहले हमने पढ़ा था नुक्लियोटवering और एक प्रणां नुउक्लियोटवनियोटव आफिट क्या पढ़ा था नुखलियोटव Его अगर्वीस आगल आपको ध्यान होता हो थिक अ होता है नाय ट्रू आंग विए बैस को टिया है के अग्लाρ यह tám ऐसमें नाय प्ला रहता है छुगर नाट्रो जञाक चाय और आपका सुगर तो यह दोनों चीजें मिलके क्या बनाते हैं आपके नुक्लिूस बना दें कौन-कौन से नाटोजन शारक प्लस उसमें आपका क्या होगा सुगर होगा ठीक है पेंटोज सुगर ठीक है इससे डियाक्सी राइबो शरकरा या राइबू शरकरा के नाम से जानते हैं तो उन में से आपको दो चीजे जब से अगर हम रूपन क्या पढ़ा था हैं पार यहाँ पर क्या हो जागा आपका क्या हुआ पासफिट क्या हो जागा फास्ट फेट गुरुप हो जागा ठीक है तो नुकलियू साइड में क्या क्या आता है आपका दो चीजे नुकलियू साइड में आ जाती है उत्धर क्या आ जाता है आपका फास्ट फेट गुरुप ठीक है तो ये तीनों चीजे मिलके क्या बनाती है नुकलियू टाइड का न सानिन थाइमीन सैटों इन में से आपका कोई वी region बैस घान्तों जञें सुगर होगा और स्पेस्तों सुगर के साथ में अगर आपका फासदे लहीं गुरुप लग जाए तो psychology होगे के अपका- नियूकलियू टाय ? छींट है और और सुगर की एगर हम बात करें तो कुछ इस तरह से आपको सुकर देखने को मिल जाएगी ठीक है पिन्टू सरकरा ओएच और यहां पर एच यहां पर आपका वेच और इस बाले कारवन से निचे हाइड्रोजन लगा होता है और यहां क्या होता है आपका CH2-OH ठीक है क्या होता है CH2-OH यहां पर आपका कोई भी बेस मिल जाए क्या मिल जाए यहां पर लगा होगा आपका बेस क्या लगा होगा नाइट्रोजनस बेस चाहिए वो एड़नीन हो थाइमीन हो गवानीन हो और साइटोसीन हो तो यह क्या बन जाएगा आपका तो यह आपका क्या बन जाएगा नुक्लियो साइड बन जाए भी को लगा होगा फास Priest लगा होगा आपका फास्पेड़ों जुड़ जागा आपका न्यूखल टाइडड ने यहीं समझना है कि निउकलिटाइड क्या होता है ठीक है इसका संथेसिस कैसे होता है और इसके प्रकार कौन-कौन से ठीक है कि तो हम बात करते हैं आंसर के ठीक है करा है composition and molecular structure इनका जो आंडविक सरचना है वो कैसी यह और इनका संगटन क्या है ठीक है किसके से मिलके बना है ततता फास्वोरस के ऊच ऊर्जा योगे खोते हैं किस किसके होते आपके नैंट्रोजन Fortunemotion रचाजाल कर दें कार वन decorations यहांने मिलेगा है और क्या मिलैंगा आपको फास्वोरस के ऊच उरिजा के योगे होते हैं की है की कारवो आळा कि नुक्लियम्टस कहारा है इनका प्रतियक अड़ू सहह सहयोजी बंधों द्वारा तीन सहहयोजी बंधों द्वारा कितने बंधों से समाक्षार या नायटोजनस आपका बेस होगा पहला दूसरा क्या होगा आपका पंच कार्वनिये शरक्रा याने कि पांच कार्वनों वाला क्या होगा एक आपका सुगर होगा ठीक है क्या कहते हैं पैंटोज सुगर ठीक है आपका फास्टिट गृप हो घृँप होगे तो यह तीनों चीजे मिल कैब बना लेंगी आपके नुक्लियो नियूक्लियो टाइड का निरमार कर देंगी ठीक जमज़ा गया है नाइट्रोजनस weiß होते हैं उनकी बात करेंगे नेख्लीवटРИड्ड मेन जो आपके नाइटॉजनस बेस होते हैं उनकी हम बात करेंगे फिर तो कहरना यह पांच प्रटार कंते हैं कितने तरह के होते हैं आपके 5 डिनोट करते हैं तो यह क्या हम आपके नाइटोजन आस तीEr तो यह और यह खोगे आपके नार्ट जरनास भेस ठीके है किसके के नुगलियो ट्रीट अले इन के एक नुग्ष न डूय न सान अर। इनके अडूओं में प्रमुक केंद्री वाग कारवन एवं नायट्रोजन की बनी एक ऐरोमेटिक और विसम चक्री ये बले सरचना होती है किसके क्यों की बात कर रहा है नाट्रोजनस बेस की बात कर रहा है ठीक है किसकी बात कर रहा है नाट्रोजनस बेस की बात कर रहा है इनमें क्या होगा प्रमुक केंद्री वाग कारवन एबं नाट्रोजन की ठीक है किसकी होगी कारवन एबं नाट्रोजन की बनी एक आपकी एक 20 यह दिन पार भूग की च्छटिए दो आपके अ क्पीतने कर dél प्लिल हो सकती है जैसा एक रिंग बन जा ठिक कि इसमें कैसे में संकर्बनों तो इसम्पर कारवन रिदि और यह उसकती है और यह तीन कर शकती है यह आपकी 9 कारवनों की रिंग हो सकती है इसके अगर हम बात करें यह जो आपकी है यह किसने कारवन की है यहाँ पर 5 कारवन की है ठीक है आपके इसी तरह से 7 कारवन की हो सकती है तो यह कैसे होगी आपकी एक संग रिंग होगी यह निकि आरोमेटिक और दूसरी कैसे होगी आ जाने की जल में अल्प बिले होते हैं केंद्रिये बने सरचना के आधार पर इनको दो भागों में बाटा गया केंद्रिये बने सरचना के आधार पर इनका जो मुख्य भाग होता है उसके आधार पर इनको दो भागों बाटा गया वो कौन-कौन से भाग है यह तो आपका होता प्यूरीन क्या होता आपका प्यूरीन दूसरा होता आपका प्यूरीन और प्यूरीन अब हम बात करेंगे प्यूरीन और प्यूरीन की ठीक है तो प्यूरीन और प्यूरीन ये आपके दो भाग होते हैं प्यूरीन नाइट्रोजन ये समाक्षार तीन प्रकार के होते हैं कौन आपके जो प्रिमिदीन है, प्रिमिदीन आपके Other three sunny Sun के होते हैं थीक हैंwriter Um साइटोसीन क्या होता है सैटोसीम जिसे हम सी से डिनूट करते हैं दूसरा होता है यॐरे से जिसे हम यू से डिनूट करते हैं तो याद कि आदर उन्हें कि आपका जो प्रिमीडीन नायटो जी साहर होते हैं तीन तरह पुरिवेट हैं सब्रौन क्या होता है आपका एडनीन और 2 आपका गौनिन और नंबर यー एडनीन नमबर दो आपका गौनिन ना ठीक है कहारा है नुक्लिटाइड के संयोजन में दो प्रकार की कितने तरह की दो प्रकार की पंच कारवनी शरकराएं भाग लेती हैं दो तरह की 5 कारवनी यानि की 5 कारवन उसमें पाय जाएंगे ठीक है ऐसी सरकरा होगी वो कौन कौन सी होती है एक तो आपके होगी राइबोज और दूसरी कौन सी होगी डी आक्सी राइबोज अब राइबोज और डी आक्सी राइबोज में अंतर क्या जो आपका डी आक्सी युखर्व होता है इसमें पहले का दूसरे कारभन वहां سے एक ऑक्यों सरचना चहलाती और इससे पहले आका राइबको झाता है उसमें आपके कि तीन चार आपको देखने को मिल जाते हैं ऑपको तरह से यह देखो हुआ आपका युफिजियन और यह पहला कर्वन जिस पर क्या लगा रहता है औरहाँ एच इसमें और इसमें आपका एच और यहां पर आफका एच और है ऑठ और यह पर यहां रहां तो इस हुआ जाता है आपका oxygen बाहर चला जाता है क्या जाता है यहाँ पर कहारा जागा केवल hydrogen तो इसको कहते हैं डी को डी घॉक्सी राइन ठीक है जब ऑप और यहां से निकल जाता है जब नहीं निकलता तो आपका कहला था राइन शुकर निकल जाता है ऑक्सिजन तो डी आक्सिराइब हो जाने कि उसका क्या हो जाता है डी आक्सिजन हो जाता है कहारा नूख्लियोटाइड का संस्छेएट अब हम देखेंगे कि जो ने क्ई रहने वो किस तरह कि रह później सट्थ किया जाता है उनका निहलन किस तरह आपको याद रखनी है चलिह हाँ पर हम बात कर लेते हैं आपके जो न्ट जटनस बेस है है नाइट्रो जनस बेस ही हम यहाँ पर बात करेंगे जो कि क्या थे आपके एडिनीन फैमीन добр ठाइटरवन और क्या था को सभसे पहले आगर हम करें आड कि आडर्ल कि कि पर दोनों आपके तरह कुछ इसतरी ने इंप की six carbon six remember carbon रिंग होगे जो कि आप कि कैसी होगे चक्रीए यह वाली आपकी काईसी है चक्रीए यह इसको कẫn कि क्या कहते है यह लिखता दाया प्लब मेर्टिक है और यह जो दूसरी भी आपको दिखाई दे रही यह कैसी आपकी बिसम चक्री है बिसम चक्री है यह इसको कहते हैं हैट्रो साइकलिक क्या कहते हैं हैट्रो साइकलिक तो यहाँ पर जो आपको पहली रिंग दिखाई दे रही यह वाली इसकी अगर हम बात करें तो कहलेगा एक कारवन उसके बाद क्या है पासको आले में नाइ्टोजलन और लिए यह आपके आगए हुए है और यांने जब हम इसका नेवन कलेंख नहीं तो काद करेंगे लोगा हुआ है लोगा हुए यानि कि जब हम इसका नेमन के लेचर करेंगे तो कहां से करेंगे यह जो आपका सबसे ऊपर वाले कारवन के पास में लगा हुआ है यहां से गिनना शुरू करेंगे एक दो तीन चार पांच और एक छे ठीक है क्या हो गया छे इसके बाद इधर आ जाते हैं इस नाइटोजन क नाटोजन नीचे इसको 9 नमबर देंगे यह नौ नमबर देंगे तर यह दो रिंग है ऐक कैसी है आपकी चक्रिय है दूसरी कैसी है बिसम चक्रिय ठीक है एक यह द्हार रखना है कि जो आपका इडिनीन है इसमें जो आपका साइकलिक रिंग होती है उसके सबसे उपर वाले कार्बन पे आपका एमीन गुरूप लगा हुआ था एनेच टू ठीक है क्या लगा हुआ होगा और यह जो आपकी है ट्रो साइकलिक होगी इसमें साथ और नौ पोजिशन के और केसे साथ नुव नव पोजेंशन पर इसमें लगा इसमें फ़र्स तर पोजिशन पर नचूर हुआ दिया जोड़ दिया यह वन ऐसको बनगी आपकी और यहां नायटोजन लगा दो ठीक है और इन दोनों को जो है कार्बन से आप जोड़ दो किस से जोड़ दो कार्बन से और बैलेंसी पूरी कर दो भी बैलेंसी पूरी करने के लिए क्या करना होगा है यहां एक डबल बांड लगा दो क्योंकि नायटोजन पर कितने बांड हो आपको किस तरह से बॉंड लगाना है यहां पर ऊपर सबसे पहले कि लगा दो नच तू लगा दो इसके बाद और ना लगाद ऊ Emp कहा से करनी है norm यहां से जो आपका इस्ट्रक्चर बनके त्यार योजागा पहनद नीन ठीक इसी कि तरह एडनीन और man in डॉपक से इस में चोंतर ये है आपका जो दूसरे रूसरी पोजिशन दया दूसरे ये नंबर पर ये सब्सें के लगौ।ो गुरुप गुरूप का आप 00 अफ्या लगा विए ठीके ये वा अंतर करना ऊपर O.H और नीचे सेकंड कारवन पे एने चटू केबल इतना ही अंतर है गवानिन में ऐडिनीन की तुलनामें और दोनों कैसे हैं आपके बराफ सेम है ठीक है 살ियों तो यहाँ पर का 2.7 जिसमें आपका कारबन उसके बाद नाइट्रोजन फिर अपने उपर बना बनाय था ठीक उसी तरह कि में पूर ईशन से लगा देना और यह जो आपका शिकट कार्बन इस पर भी आपको ऊच लगा दीन तो आपकाınız कहा जाएं शिद्स और यह कहां जागा आपका दूसरे कारवन पर ठीक है ऊपर और दूसरे कारवन पर ऊच लगा देना है और यह जो आपका फिप्त कारवन इस पर क्या लगा देना है आपको CH3 लगा देना है तो इस तरह से आपका थाइमीन का इस्ट्रक्चर जो है बनके त्यार हो जागा ठीक तो सबसे उपर वाले carbon पर क्या लगा दो OH ठीक है फर्स्ट और सेकंड सेकंड वाले carbon पर भी लगा दो OH ठीक लगया और यहाँ पर आपका फिप्त carbon है इसपे क्या लगा देना आप को CH3 के लगा देना है CH3 अब बैलेंसी पूरी कर दो भी nitrogen को तीन जाहिए अब तीन हो गए यह से भी तीन चाहिए तो यहां डबल बहुअ खेक कर दो और इसका कर देना है एक दो तीन है तो इस पर एक ईया Cache बन जागा रब माध करना है साइटो सीन के लग दखने में क्या इसेन और रिसमें और जग जखह क्या लगा हुआ है NH2 फॉर्ण और दोनों कैसे सज्व है फिए है तो ऐच की जगए NH2 लगा देना और क्या बन यह है B समझा घे इसके और हम बात करें ऐसे अगर हम बात करें और यह आकर आधर करें दिसे छ खरकुष यह ऐख है तरिया थे है तो यह Great क्या हो जागा फर्स्ट कार्बन हो जागा एक तो पहले निकलेगा तो यहीं से निकलेगा और इसको बना देगा डी औक्सी राइबोज सरकरा बना देगा ठीक है और बागी आपका ये सेम जियों गत्यों बना है पासपोरिक आपका एच्टरी पीओ फोर क्या होता है आपका एच्टरी पीओ फूर यानि कि फासफोरस से क्या लगए रहें तीन वह लगे होंगे कितने ओएच तीन वह आपके कुछ इस तरह से जुड़े होंगे और एक क्या होगा डवल वांड तो यह क्या हो जागा आपका फासपोरिक आपको समझा आगा ठीक है जो हमारे नाइटोजनस बेस थे वह भी थे आपके चारों और यह क्या आपका सुगर है और यह क्या है आप अब आपका फासपेट समूह याफासपोरिक आसेड का इस ट्रक्चरह तो यह सभी इस ट्रक्चर आपको समझावगा होए ठीक है अब हम बात करते हैं इसके आगे कुछ और कह रहा है इस रहा नूक्लियोटाइड जो टैक्द यह पर आपको पूरी करनी होती है क्रितिम कटेपी बंद द्वारा समाक्षण अडू से जुड़ता जो पहली steep होती है उसमें क्या होगा आपका जो सरक्राण अडू है ठीक है राय वो सुगर है या पएंटो सरक्राण है वो क्या करेगा nets calm function यानना कि nitrogenous प्राकार नुकलियो साइड कहते हैं अब क्या बन गया आपका नूकलियो साइड बन गया है ऑडु को इस बनने में जल का एक अडु प्रतकोता यानि कि यहाँ पर H2O बाहर निकलेगा ठीक है क्या होगा H2O रिलीज होगा और कह रहा है यह निर्जली करण संगनन सहलगनता होती है और यह जो कंडिशन होती है क्या होती है निर्जली करण यानि कि जलका निकलना क्या कहलाता है निर्जली करण कहलाता है कह रहा है यह बंद शरकरा कौन से कारवन होगा पहले कारवन वाले स्थान पर होगा यानि कि आपका सबसे पहला कारवन होता है इसी पर होती यह करिया ठीक है से करया कार्बोनिल समूँ और पिरमडीन समाकचार कर्बन 9 के बीच में बंध बनता है किसके बीच है जो आपका पिरमिडीन का समाक्षार होगा ठीक है प्रिमिदीन का समाक्षार होगा आपका चाहे मोथायमीन हो चाहे आपका साइटोसीन हो उसका कारवन नंबर कौन सा होगा नौ नंबर उसका 9 होगा ठीक है उसके बीच में आपका bond बनेगा इस carbon पहला और nitrogen 9 के बीच में bond बनेगा ठीक कि यहां पर carbonil सम्हून नहीं होगा काउसा होगा hydroxyl समूँ होगा ठीक है carbon number 1 पर क्या है hydroxyl समूँ प्रिजेंट रहता है ठीक है और कार्वोक्सल नहीं ठीक है क्या रहता है आपका हैड्रोक्सल समूर है ता इसलिए इसे नाइन गलाइकोसिडिक बॉंड खायते हैं ठीक है अभी बनेगा यह किस तरह से बनता है सब जानेंगे पेरा राइबोज तथा डी ऑक्सी राइबोज न्यूकलियोसाइड क्या है र और आपका जो राइबोज सरकरा होगा ठीक है राइबोज सुगर होगा यह थाइमीन के जात में सही लगनता नहीं बनाएगा और आपका जो डी आउकसी राइबो जहें ठीक है डी ऑकसी सुगर लिख दिया डी सी डी अ शुगर यह क्या होगा यह किस के साथ में बॉरेसील के साथ में बॉरेसी competitors नहीं बना थीक है तो यह द्या करें इसको छोटा करें लेते हैं सबसे पहले आपको देजर रखा है क्या है आपका डि A clean दिख IO क्या है दूसरे कार्बन लगा गड्रोजन इसके साथ वाला झीला है असे निकल गया है आप बन गया अब चया लगा हुआ आपका को यह कोई nitrogenous शारक किया है nitrogenous आपका been soup Plus में जोकी कि आपका थायमीन से Talンド का लगा हुए यह लगा वे अगर cuze के पहले कारवन से और इसके हम बात करें तो इसका nitrogen कौुession कौन सा तो यह नाट्योजन यह ग्लाइकोसिलिक बांड क्या कहते है नाट्रोजन घ्लाइकोसिण बांड कहते है यह आपका क्या यह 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 चू च्छी टू होता है कैंवार तुम क्निर निर्माण कर लेते हैं और जो फासपुर्स का फासपुर्स का अच चैश घुड़ जाता है आपका फिब्टर वाले कारवन से ज़ुड़ जागत इसके डी आुख प्रतिय कार्बनी सरक्रा के लिए उपलब्द नाइट्रोजनी समाक्षारों की संख्या पांच होती है कितनी होती है समाक्षारों की संख्या आपकी प्रतिय कार्वन सरक्रा के लिए उपलब्द नाइट्रोजनी समाक्षारों की संख्या आपकी पांच तो होती है Adenine, Guaniin, Thiamine, Cytosine और लेकिन आपके जो नूकलीवसाइड होते हैं चाए आपका राइबनुकलीूसाइड हो चाहा आपका डि राइबनुकलीूसाइड है उनकी संक्या कितनी रहती है चार चार रहते हैं ठीक है याद रखनी है कहना नूकलियूसाइड के नाम समाक्षरों के मूल अक्षरों के आगे इसके समाक्षरों के मूल अक्षरों के मूल नामों के आगे क्या लगाते हैं इडीन लगा देते हैं क्या लगाते हैं आई डी आई एनी इडीन लगा देते हैं ठीक है क्या लगा देते हैं इडीन या ओक्सिन लगा देते हैं यह दोनों चीजें लगा देते हैं अभी आपको समझ आगा यह दोनों चीजें हम किस तरह से एड कर रहे हैं इडीन और तो यहां पर यह आपको पहला दे रखा है डी ओक्सी डी ओक्सी साइटिडिलिक एसिड क्या है डी ओक्सी साइटिडिलिक एसिड यानि कि इसमें क्या लगा होगा साइटोसी लगा होगा क्या लगा होगा आपका साइटोसी लगा होगा ठीक है तो यहां पर अगर हम बात करें यह आपका क्या है डी ओक्सी राइबोस सुगर है ठीक है कैसी है डी ओक्सी राइबोस डी ओक्सी राइबोस आपका सुगर है और यह क्या है आपका फास्पेट ग तो थीमिस साइटल तो तो यह है अब आपका एक पूरा क्या बन जागा यह जो आपका पूरा यह उगर्जा को रखलत बने का समय तरहाई के या डियोकसी थायमिंडलिक एसड स्थे के उसका मैंलइघ ऑपका इस से लगा ओघान की लगा होगा हुगा द्यामिन यह जो आपका नार हार 58 हुगा नार फोगा झान था वह वह एन मींद और यह आपका क्या है डी और बोचा एक अप द्यूसमे और को न करें यहां पर एडी निलिक लिखा हुगा इसका मतलब क्या होगा एडी नीन लगा होगा यहां से गिंते हैं और यह नाइट्रोजन आपका आ जाता नो तो इसमें किसमें आपका नाइट्रोजन नुमबर नु से एड़्ाइज है तो इसलिए कहते हैं आ मख्णालाइन गलाइकोषषदिक भॉन्ड ठीक है एन डान गलाइकोषदिक बॉंड जो की आपको किस में मिलता है दि युग सी इघ्टल इंपल नहीं हों खेज है और यह आप यह बचा हुआ है आपका राइबोस सगर है ठीक है तो यह हो गया आपका डियोक्सी एडिनलिक एसे नेक्स्ट आपका दे रखा दी ऑक्सी गौनिलिक तो गवानिलिक यहां पर लिखा हुआ समझ जाओ किया गौनीन क्या है गौनीन ठीक है नाइट्रुजन चारण अपका कौ पर लिखा राइबोस शरकरा है और उप्र करांब्राई आपका यह जो पूरा गुरुप लगा हुआ यह कहुं सा है गौनिन क्या आपका गौनीन इसका भी नॉलन नौ न होगा ठीक है नाटोजन पहला है तो यह जो बन्ड है इसको भी क्या कहते है नęरिटरोजन नायन ग्लाइकोसिडिक बन्ड जो का वन sync मत बन्न अपका डी ऑक्सी राइबोज का कारवन नमबर बन और जो आपका नाइटोजन सभाख चार होगा उसका नाइटोजन नमर कानमनों इन दोनों के बीच में बने हुए बांड को करते नाइटोजन राइक बांड करते ठीक है तो यह अपका पूंचा जा सकता के बने हुपय हैं हुपने उपर फड़ा था कि उनके मूल नाम के आगे क्या लगा देते हैं डीन लगा देते हैं यह लगा przedstaw पाफ सीद लगा देते यहले पेडा चार-चार रभन न्युक्लिय। साइड क्या चार-चार रिड़ hustler जो मने देखे तिख दे लिचा है आपके पहले कर ले देए कौन से पहला हो जागा आपका Ribocytidin क्या हो जागा Ribocytidin ठीक है just Memories comment like a vereई डूसरा है आपका Ribocytidin क्या है Ribocytidin इस में I din लए फिक है समय क्या लगगः डि आनी ठीक है क्या लगगः आई ड्लगगः डि Ahmed Eliandee को कि上4 दीन यानी किறी में की राई के तो यह किसके लिए हो जागा आपका एड्योंसिन के लिए हो जागा और आपका फूर्थ देर रखा राइब गवानोसिन राइबो गवाश्पड यह व्यापका गवानिसिन यह इसी तरह से अगर हम राइबो नूकलियोट की बात करें तो के हो जागा साइट डिन के वन ढटला है जो आपका फासफेट समूं लगा होगा सुगर के कारबन नमबर 5 से एक होगा सुगर के कारबन नमबर 5 से निया आपके नेन के सभी फिट नंबर कार्वन से आपका क्य लगा होगा आपका लगा इसके तो इसनलीह इसको फाइम मोनो फासफेट का नाम दे दिया गया है यहाँ पर आपके आगए Dioxy-Ribonucleoside और Dioxy-Ribonucleoside तो दे रखें और Dioxy-Ribonucleoside आपको दे रखें तो Nucleoside की बहले हम बात करते हैं तो कहरा Dioxy-Cytidine, क्या हो जागा Dioxy-Cytidine जो अभी उपर पड़े थे दूसरा हो जागा आपका Dioxy-Thymidine, क्या हो जागा Dioxy-Thymidine, थर्ड हो जागा आपका Dioxy-Adenosine ठीक है और फोर्थ हो जागा आपका Dioxy-Guanoside तो यह आपको चारो याद रखने इधर Dioxy-Rival Nucleoside की अगर हम बात करें कि क्या हो जागा Dioxy-Cytidine अम्ल या एसिड दूसरा है थाइमिडिलिक एसिड क्या है थाइमिडिलिक एसिड यह किसके लिए है थाइमिन के लिए थाड़ आपका Dioxy-Adenilic acid यह किसके लिए हो आपका आपका गौनिन के लिए है तो यह आपके चार-चार हो गया आपके राइबो नुकलियूसाइड और राइबो नुकलियूसाइड ठीक है चार यह आपके राइबो नुकलियूसाइड दे रखें और चार यह आपके राइबो नुकलियूसाइड दे रखें और चार यह आप संस्क्राइब डिर्ट यह से नहीं कि ए मस्ट इंपोर्टैयं संसं अगया तकते आपका इस पर्मिन तेवह कंपोनेंट के सने को गाती है क्लायोब की आपको समझे आए तरी आलवा, थांक्स वर वाचिंग एंड शेयर बेद बीटिए